तो हेलो स्टूडेंट, <clears throat> आज ये स्टोरी ऑफ English का तीसरा वीडियो है। पहला वीडियो और दूसरा वीडियो ऑलरेडी पहले से अपलोड है और दोनों वीडियो में 10-10 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है स्टोरी ऑफ English का, यानी कि ये वीडियो नंबर 3 है ऑब्जेक्टिव का। आज की सीरीज में पहला क्वेश्चन है, the British grammar was written by J Bachan in dash, यानी कि जो ब्रिटिश ग्रामर लिखा गया था जे बच्चन के द्वारा, वह किस ईस्वी में लिखा गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्रह सौ बासठ ईस्वी में, कि सत्रह सौ बासठ ईस्वी में जे बच्चन के द्वारा ब्रिटिश ग्रामर लिखा गया था। क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे, dash is the window of the world, यानी कि जो ऑप्शन है हिंदी, उर्दू, English, चाइनीज, यानी कि इन चार भाषाओं में किसको दुनिया का विंडो कहा जाता है, यानी खिड़की कहा जाता है। ये कौन सी भाषा है जिसके द्वारा पूरी दुनिया हम घूम सकते हैं? तो वो हमारी है English. English भाषा हर देश में बोली जाती है, इसके द्वारा, इसी के बदौलत हम सारे देश में जा सकते हैं, अपनी कम्युनिकेशन स्किल को डेवलप कर सकते हैं या बातें कर सकते हैं, इसलिए इसको विंडो कहा जाता है कि ये खिड़की है पूरी दुनिया में घूमने के लिए या देखने के लिए। क्वेश्चन नंबर तीन है, dash has the largest number of native speaker, यानी कि कौन सी ऐसी भाषा है जिसके नेटिव स्पीकर बोलने वाले की संख्या ज़्यादा है, यानी कि जन्म से लोग बोलते हैं, किसकी संख्या ज़्यादा है, हिंदी की, उर्दू की, English की कि चाइनीज़ की? तो हमको पता है कि चाइना की आबादी ज़्यादा है, यानी कि चाइनीज भाषा को बोलने वाले नेटिव स्पीकर सबसे ज़्यादा है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन नंबर फोर है, in the UK, the USA, Ireland, Canada, Australia, New Zealand and South Africa English is spoken, यानी कि इन देशों में English भाषा को किस रूप में बोला जाता है? फॉरेन लैंग्वेज के रूप में <clears throat> या सेकेंड लैंग्वेज के रूप में या मदर टंग के रूप में या नॉन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो जहाँ के लोग जन्म से English बोलते हैं उसको मदर टंग कहा जाता है, जहाँ अनिवार्य रूप में बोला जाता है उसको सेकंड लैंग्वेज कहा जाता है, और जहाँ ऐसे बोला जाता है कभी कभार तो उसको बोलते हैं फॉरेन लैंग्वेज। तो UK, USA, Ireland, Canada, Australia, New Zealand और साउथ अफ्रीका में English भाषा को जन्म से ही बच्चे बोलते हैं, यानी जन्म से लोग बोलते हैं, यानी कि इन देश में अंग्रेजी भाषा को मदर टंग के रूप में जाना जाता है, यानी कि राइट आंसर मदर टंग।
अगला कहा गया क्वेश्चन है फाइव नंबर कि ये जो है in India, Singapore, Malaysia, Nigeria, Namibia, Botswana ETC English is spoken, यानी कि इन देशों में अंग्रेजी भाषा को किस में जानते हैं, तो सबको जानता है कि इंडिया में अंग्रेजी सेकेंड लैंग्वेज के रूप में जानती है, यानी कि सभी देशों में ये जो देश का नाम लिखा हुआ है इसमें English भाषा को सेकेंड लैंग्वेज, क्योंकि हमारा ये ऑफिशियल लैंग्वेज है तो यानी सेकेंड लैंग्वेज में चलता है। क्वेश्चन नंबर अब आपको दिखना है six, English is also used as a dash by the Anglo Indian, कि अंग्रेजी भाषा को, क्वेश्चन नंबर पाँच छूट रहेगा ना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छः, English is also used as a dash by the Anglo Indian community of India, यानी कि जो इंडिया में एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लोग हैं, यानी कि जो लोग एंग्लो इंडियन यानी विदेश से आकर के इंडिया में रहते हैं, ठीक ना, यहाँ की अब निवासी हो चुके हैं, उसको एंग्लो इंडियन कहते हैं, उनकी कम्युनिटी में अंग्रेजी भाषा किस रूप में जानी जाती है, तो उनके यहाँ अंग्रेजी भाषा जो है ये आपको जानी जाएगी ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मदर सी, यानी कि मदर टंग के रूप में। तो ये बात याद रखेंगे कि English भाषा है एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के द्वारा इंडिया में मदर टंग के रूप में जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन होगा आपका कि in China, Japan, USA, Saudi Arabia, Egypt, Iraq, France ETC, इन सभी देश में अंग्रेजी भाषा को किस रूप में जाना जाता है, फॉरेन या सेकेंड या मदर या इनमें से कोई नहीं। तो हमें पता है चाइना, जापान और यूएसए में इन सभी भाषाओं को फॉरेन लैंग्वेज के रूप में जाना जाता है। तो ध्यान रखेंगे कौन से देश में फॉरेन लैंग्वेज, कौन से देश में सेकंड लैंग्वेज और कौन से देश में मदर टंग के रूप में जाना जाता है। इसको अच्छे से एक दो बार देखेंगे तो याद हो जाएगा और आप देख सकते हैं जितना बार मर्जी। English develop from the speech of dash, की English भाषा है ये तो पहले आ जाना चाहिए फर्स्ट वीडियो में। देखिए अभी ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है कि English develop from the speech of dash, यानी कि English भाषा जो आज हम बोलते हैं ये डेवलप हुआ था किन के स्पीच से, तो ये तो स्पष्ट है कि Anglo Saxon, Anglo Indian, Anglo American, यानी कि ये जो भाषा था एंग्लो सेक्सन के द्वारा डेवलप हुआ था, इन्हीं जनजातियों ने अंग्रेजी भाषा को डेवलप किया था। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि standard British speech is known as, यानी कि स्टैंडर्ड ब्रिटिश स्पीच जो है किस रूप में जाना जाता है, R P, A P, I P, किस रूप में जाना जाता है, तो इसको जानते हैं R P. R P right answer हो जाएगा। ये कहीं फुल फॉर्म भी लगता है, received pronunciation, R E C E I V E D, pronunciation, प्रोनाउंसिएशन, ठीक है, तो इसको रिसीव्ड प्रोनाउंसिएशन के रूप में भी जानते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है आर मीन्स रिसीव्ड, प्री माने प्रोनाउंसिएशन, यानी स्टैंडर्ड ब्रिटिश स्पीच को आरपी के नाम से जाना जाता है। लास्ट क्वेश्चन है American English differ from British English in the sphere of dash, कि जो हमारी अमेरिकन English है ये ब्रिटिश English के डिफर है किस सेंस में, स्पेलिंग के सेंस में या वोकैब के सेंस में या ग्रामर के सेंस में या नॉन ऑफ these. तो ये जो है नॉन ऑफ these देख रहे हैं स्पेलिंग नॉन ऑफ these, यहाँ ऑप्शन गलत है, यहाँ ऑल ऑफ these होना चाहिए। क्या होना चाहिए? ऑल ऑफ these, यानी कि अमेरिकन English जो है, ठीक ना, ये स्पेलिंग में और ठीक ना, स्पेलिंग, वोकेब और ग्रामर सभी में अंतर है अमेरिकन English ब्रिटिश English से। सो thanks, I hope, मैं आशा करता हूँ कि आप इन सारी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को समझ रहे होंगे और ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा।